समस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं पेट साप करने के कुछ घरेली उपाई जब हमारा पेट साप नहीं होता है तो हमें किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है हम भो भी बताएंगे पाचन तंत में गरवड़ी से हमारी पूरी दिंचारिया पे भावित हो सकती है हमें किसी काम पर ध्यान के इंदित नहीं कर पाते हैं और बार बार टॉयलेट के चक्कर काटने पड़ते हैं वही अगर आपका पेट ठीक से साफ होए तो आप स्वस्त जिन्दगी का आनंद ले सकते हैं और दोस्तों जानते हैं किन समस्या हो सकती हैं पेट दर्द जलन खटी दकारें सिर्दर्द कब्ज जैसी बीमारी बहुत सारी समस्या हो जाते हैं चलिए दोस्तों जान लेते हैं कुछ घरलू उपाए जिसे करके पेट साफ हो जाएगा पहले नंबर पे बात नीवू पानी पेट साप करने की दवा के रूप में आप नीवू पानी का इस्तमाल कर सकते हैं। आपको बताएंगे के नीवू पानी से पेट साप कैसे करें आप लोगू सामगरी आधा नीवू का रस ठंडा या गुनगुना पाने कैसे करें इस्तमाल हम आपको ये बताएंगे। आपको ये बताएंगे नीवू का पानी पीने से आपको पाचन तंट ठीक से काम करेगा। एक सटिक फाल है जो पेट के लिए बिसेले तत्वो को बेसर कर देता है। नीवू में भरपूर मात्रा में बिटेमन सी पाया जाता है। मेटा वोल्जम को बढ़ाने में मदद करता है। सरी से बिसेले पधातों को बाहर करता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं दूसरे नंबर पे अधरक नीवू के अलावा अधरक भी पेट साप करने के लिए एक अच्छा कारगर माना जाता है गुडों से भरपूर होता है जो सरीस जुड़ी कैई परेशानियों को दूर कर सकता है पेट साप करने के लिए आप अधरक उपयोग में ले सकते हैं सामगरी अधरक आविसिक्ता अनुसा साप पानी आधा लीटर कैसे करें इस्तमाल हम आपको ये बताएंगे पेट साप रखने के लिए आप अधरक की थोड़ी मात्रा को सीधा सेबन कर सकते हैं इसके अलावा गरम पानी के साथ अधरक का रस मिला का सुबह उठने के बाद और सोने के पहले ले सकते हैं अधरक का पानी बनाने के लिए आप आधा लीटर पानी में एक चमच अधरक का रस मिला लें और उसे घरम करें पानी को थोड़ा गुनगुना होने दें फिर चाय की तरह इसे पीएं कैसे लाबदायक है दोस्तों हम आपको ये बताएंगे यह पिरकिरिया पाचन तंत को मजबूत बनाने का काम करेगी इससे आपको काफी मदद मिलेगी अधरक बहुत ही गुणकारी है होता है आप इसका इस्तमाल भोजन बनाने में भी कर सकते हैं दोस्तों इससे भी आपका पेट साप हो जाएगा दोस्तों बात कर लेते हैं तीसरा हो पाय यह भी घरेलुए इसे करके भी आप अपना पेट ठीक साप कर सकते हैं अलसी के बीज पेट साप रखने के लिए अलसी के बीज भी काफी ज्यादा फायदे वन्द हैं जानिए पेट साप कैसे करें अलसी के बीज से किस पिरकार हम आपको बताएंगे सामगरी, एक चमच अलसी पाउडर, एक गिलास दूद, दही, एक छोटा कटोरा, गरम पानी, एक गिलास, कैसे करें इसमाल अब हम आपको ये बताएंगे दोस्तों, आप अलसी का बीजो का पाउडर बना लें, एक गिलास दूद या गरम पानी में, एक चमच अलसी का करें, आप अलसी पाउडर 10 ग्राम को सुभ़े खाली पेट सेहद 30 या 40 ग्राम के साथ भी ले सकते हैं, कैसे फायदे मंद हैं, आपको ये बताएंगे दोस्तों, अलसी के बीजो में, ओमेगा 3, फाइबर और फैटी एसेड से भरपूर होता है, या पाचन तंत को मजबूत और आतों को सुष्ट रखता है, आप पेट साफ करने के लिए यह बताए गए अलसी घरेलू उपाई को भी उपयोग में ले सकते हैं, इससे भी आपका पेट साफ हो जाएगा दोस्तों, बात कर लेते हैं, चौथा उपाई ये भी घरेलू है, इसे करके भी आपका पेट सा सकता है, सामगरी दोस्तों, रोज कम से कम एक से ओ बनाने की विधी, कैसे करें इस्तमाल, आप सेओ का सीधे या अन फलों के साथ सलाद पना कर भी खा सकते हैं, आप सेओ का जूस निकाल कर भी पीज सकते हैं, इससे भी आपका पेट साफ हो जाएगा दोस्तों, कैसे जरूरी पोस्टिक तत्व पाए जाते हैं, सियो में मौजूद यह ऐसी बिटेमिन घार तत्व हैं, जो पाचन तत्व को मजबूत बनाने में मदद करते हैं, पेट की समस्यों से बचे रहने के लिए आप सियो का अपने वोजन में सामिल करें, इससे आपका पेट साप रहेग में आप दही का इस्तमाल कर सकते हैं, कबजी की समस्या के दौरान इसका सेवन काफी फादे मंद है दोस्तों, कैसे इस्तमाल करें हम आपको यह बताएंगे, एक छोटा कटोरा, कैसे करें इस्तमाल, दही का सेवन आप सीधे कर सकते हैं, भोजन के साथ ले सकते हैं, कैसे ला इसे करने से भी दोस्तों आपका पेट साप हो जाएगा तो ये घरेलू उपाए आप लोग अपना प्नाएं और इससे करके आप अपना पीज लोगों को पसंद आए तो सेर करिए सस्क्राइब करिए зачем करिये मेरा वीडियो देखने कि लिए दोस्तो धन्यवज।